नमस्कार, मैं मिनन, MNS News Live में आप सभी दर्शक्त का स्वागत है, आची कुछ खास खबरे हेडलाइन के साथ कल्यांट में कुए में गिरे पांच लोग, पांचों की हुई मोद, बेल गाउ काला दीन मनाने वाले उपर लाठी चार्च शीत कालिन सत्र अब दो हपते चलेगा, कल्यांट में पुरो भागों में इस भाग के इलाके में लोग ग्राम में शंकर मंदिर के पास एक उए में पांच लोग गीरकरों की मौध हो चुकी है, इस घटना में तीन बच्चों का समावेश है और घटना स्थल पर अगनी शामक तल सहित पुलिस कर्मिली मौजुद थे, करनाटक में राज्य निर्मित दीन के निशेद में काला दीन मनाने वाले मराठी भाशिकों पर पुलिस वालों ने लाठी चार्च किया, बेलगाव में महाराश्ट्रे की करन समीती ने सम्मती से आज काला दीन मनाया जाता है, उस इस वक्त यह घटना हुई है, शीद कालीन सत्र राज्य विधान मंडल के शीद कालीन अधिवेशन में 19 नवंबर से शुरू होने वाला है, अब दो हपते चलने वाला है, इस दो हपते के दर्मियान अधिवेशन में हर काम काच के दिन सिर्फ एक दिन रहेंगे, क्योंकि गुरुनानक जैनती के दिन अधिवेशन शुरू होगा, MNS न्यूजलाव की खबर देखने के लिए आज प्लेस्टोर्ट से MNS हिंदी एप डाउनलोड करें और हमारे चैनल को सब्क्राइब करें, नमस्कार।